और अब भारत के माननी प्रधान मंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी विशिष्ट अतितिगंड को सम्भोजित करेंगे महमहीम राष्टपती जी, उपराष्टपती जी, स्पीकर महदया, गुलाब नभी जी नरेंद्र सिंग जी, अतल जी के परिवारजन और सभी अतल प्रेमी स्वज़नों परलामेंट के सेंटर होल में, अतल जी, अब इस नए रूप में हमें आशिरवाद भी देते रहेंगे और हमें प्रेरणा भी देते रहेंगे अतल जी के जीवन की सबसे बड़ी विश्था के रूप में बहुत सी चीजे कही जा सकती है और एक भी बात दूसरे से कम नहीं हो सकती है घंटों तो कहा जा सकता है, फिर भी पूरा नहीं हो सकता और कम शब्दों में कहने के बाद भी, शायद उस विशाल व्यक्तिती पहचान भी की जा सकती है ऐसे व्यक्तितों बहुत कम होते हैं इतने साल, पार्लामेंट की गलियारे में जिन्द की गुजारने के बाद भी दसकों तक सत्ता से दूर रहते हुए जन सामान्य की पवित्रता से निष्ठा से सेवा करते रहना सामान्य मानवी की आवाज को बुलंद करते रहना और व्यक्तित जीवन के हीद के लिए न कभी रास्ता बढ़लना ये अपने आप में सारवजेनी जीवन में हम जैसे कई कारकरता होने बहुत कुछ सीखने जैसा है राजलीती मुटार चराव आए है जैपराजय आए है लेकिन आदर्शों और विचारों से कभी समझोता न करते हुए लक्ष की और चलते रहना और कभी ने कभी उसका सही परड़ाम मिलता है ये हमने अटल जी के जीवन में देखा है उनके भाषन की बड़ी चर्चा होती है लेकिन साइद भवीष में कोई मनोवेज्ञानिक द्रस्ति से रिसर्च करने वाली व्यक्ति अगर उनके बड़ी गहराई से अनालिसिस करेंगे तो जितनी ताकत उनके भाषन में थी साइद उससे कई गुना ताकत उनके मौन में थी वो जनसभा में भी दो-चार बाद के बोलने के बाद जब मौन हो जाते थे तो ये बड़ा गजब था कि लाखों की जदमेदी के आखरी व्यक्ति को भी उस मौन में से मैसेज मिल जाता था ये कौन सी उनकी कॉमुनिकेशन स्कील दी शायद शायद इस यूग में मौन की कॉमुनिकेशन स्कील कब बोलना और कब मौन रहना वो जो ताकर थी वो अध्भूत थी उसी प्रकार से वो अपनी मस्ती में रहते थे कभी साथ में ट्रावेल करने का मोका मिला तो देखते थे कि वो आखे बंद करके ही रहते थे जादा बात बात नहीं करते थे उनके स्वभाव में था, लेकिन छोटी सी बात में भी ज्यंग करना जो उनकी विश्यस्ता थे, कितना ही माहुल गरम, हमारी पारिटी मीटिंग में कभी माहुल गरमाया भी हो, तो ऐसी छोटी सी बात रख देते थे, एकदम से हलका फूल का वाताउन कर देते थे यहने एक प्रकार से परिस्तिती को साध लिया था उन्होंने अपने भीतर समाहित कर दिया था ऐसा व्यक्तित्व लोग तंद्र की जो सबसे बड़ी ताकत होती है उस ताकत को समर्पित्थे और लोग तंद्र में कोई दुश्वन नहीं होता है लोग तंद्र में सपर्दा होती है, प्रतिपक्षोसा है आदर और सम्मान उसी भाव के साथ बनाए रखना यह हमारी नई पीड़ी के लिए सब को सिखने जैसा है हम सबने सिखने जैसा है, कि हम किस प्रकार से प्रतिपर्दी को भी कठोर तम आलोचना को भी आदर के साथ, सम्मान के साथ, उस व्यक्तित्व के तरफ देखते रहें यह अटल जी से सीखने वाला विशह है आज आदल जी को आदरांजली अर्पित करने का अवसर है मैं मेरी तरफ से, सदन के मेरे सभी साथियों की तरफ से आदर इंडिया अटल जी को आदरांजली देदे